हेलो जी, सत श्री अकाल जी। आप सबका स्वागत है simar ki kitchen में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आटे का एक ऐसा नाश्ता फ्रेंड्स, जिसे खाकर आप समोसा कचौरी सब भूल जाओगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आटे का रोल। ये देखिए कितना क्रिस्पी है, इसे बनाना भी इजी है। आइए बनाते हैं आटे का स्नैक। अब हम इसमें ले लेंगे बाउल। बाउल में डालेंगे एक कटोरी आटा और साथ ही डालेंगे हाफ कटोरी डालेंगे सूजी। सूजी डालने से फ्रेंड्स इसका नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। अब हम डालेंगे half tablespoon chilli flakes और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे इसमें हरा धनिया और हाफ टेबलस्पून नमक और टू टेबलस्पून डालेंगे घी। घी डालने से ये काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। इसको अच्छे से कर लेंगे हम मिक्स। इसे हमें मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स। अब इसमें से हम एक एक कटोरी में टू टेबलस्पून सूखा आटा ऐसे निकाल लेंगे एक कटोरी में। इसको कर देंगे साइड पे। इसको अब मैं बाद में बताऊंगी आपको। अब इसको हम एक अच्छी सी डो बना लेंगे इस आटे की, सॉफ्ट सी डो बना लेंगे। जो हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं फ्रेंड्स उससे थोड़ा सा हार्ड रखना है इसको। इसको अच्छे से मसल कर हम इसका आटा गूंद लेंगे। आटा हमारा गूंद चुका है और इसे 10 मिनट के लिए साइड पर रख देंगे रेस्ट पर। और दूसरे बाउल में हम डालेंगे मैश किए हुए आलू और उसमें डालेंगे हरी मिर्च कटी हुई, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून डालेंगे गरम मसाला, अमचूर पाउडर हाफ टेबल स्पून ही फ्रेंड्स, और थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हम अपने अकॉर्डिंगली डालेंगे क्योंकि मैंने आटे में भी नमक डाला था। इसको अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। ये हमारा हो चुका है। अब हम अब हमने जो आटा लिया था वो कटोरी में निकाला था, उसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी। हल्दी डालने से कलर काफ़ी अच्छा आएगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक पतला सा घोल बना लेंगे। ये देखिए पतला सा घोल बनाएंगे इसका। ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब हमने जो आटा लिया था इसको अच्छे से हम मसल लेंगे, चिकना कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमें थोड़ा सा आटे को डस्ट करेंगे, अच्छे से बड़ी सी रोटी बना लेंगे, ना ही पतली हो जाए ज़्यादा, ना ही मोटी हो फ्रेंड्स।
रोटी को हमने फ्रेंड्स बेल लिया है। गोल है फ्रेंड्स, हमें इसे चौरस करना है। इसे चाकू की मदद से हम साइड इसकी काट देंगे सारी, चारों साइड से हम इसे काट देंगे। हमने इसको सारे चारों साइड से काट दिया है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे जो हमने रखा हुआ है आलू का मैश, उसे हम लगाएंगे इसके ऊपर, अच्छे से फैला लेंगे सारी साइड पर। ये देखिए, आप हाथ की मदद से अच्छे से फैला दें। आलू हमने अच्छे से लगा ली हैं फ्रेंड्स। अब इसके हम ऊपर लगाएंगे खट्टी मीठी चटनी, एक स्पून अच्छे से लगाएंगे, इसके ऊपर पोर करेंगे। आपको केचप या हरी चटनी जो भी पसंद हो फ्रेंड्स, आप वो भी लगा सकते हो। ये देखिए, ये अच्छी सी लग चुकी है। अब इसको हल्के हाथ से हम उठाएंगे और प्रेस करेंगे और इसको रोल करते रहेंगे, साथ साथ हल्का हल्का प्रेस करते रहेंगे ताकि ये खुले नहीं। ये देखिए, एक अच्छा सा रोल बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम एक एक इंच पर काटेंगे। ये देखिए, ना ही मोटा हो ना ही ज़्यादा पतला हो फ्रेंड्स रोल हमारा। देखिए, ये एक ऐसा नाश्ता फ्रेंड्स आप झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हो। अचानक से गेस्ट आ जाएं तो ये सबसे अच्छी और इजी रेसिपी है। मुझे कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स। ये देखिए, हमारे हमने सब काट लिए हैं और अभी एक निकाल कर मैं आपको दिखाऊंगी ये कैसा लगा। अब इसको हम हल्के हाथ से प्रेस कर लेंगे ताकि ये अंदर से कच्चा ना रहे। अब इसको हम इसके अंदर डिप करेंगे हल्का सा और इसको साइड पर करके थोड़ा सा एक्स्ट्रा जो भी होगा उसको हम निकाल देंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म है, अब इसमें हम फ्राई कर लेंगे। हमें शैलो फ्राई करना है फ्रेंड्स, अगर आप डीप फ्राई करना चाहते हो तो डीप फ्राई भी कर सकते हो। शैलो फ्राई करने से भी ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा, एकदम से टेस्टी सा नाश्ता बनके अच्छा सा तैयार होगा। सारे हमें हमने डाल दिए हैं। अब इसको हम गोल्डन ब्राउन अच्छे से कर लेंगे। फ्लेम हमें गैस की हाई टू लो ही रखनी है फ्रेंड्स, नहीं तो ना ऊपर से लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये हमारे हो चुके हैं। अब इसको हम निकालेंगे एक प्लेट में। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अंदर से कितने सॉफ्ट और क्रिस्पी हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर।